नमस्ते दोस्तों, ये वीडियो में हम लोग सीखेंगे फ्राइडे के दिन मार्केट में जो फॉल हुआ उसके पीछे का एग्जैक्ट रीजन क्या है, price action plus option chain के एनालिसिस के हिसाब से, और ये जो बजट आने वाला है बजट के हिसाब से हमें कौन सा रणनीति बना के nifty और banknifty में काम करना चाहिए। तो ये सभी बातें हम लोग ये वीडियो में सीखेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फ्राइडे के फॉल के बारे में। ये जो अपना फ्री वाला Telegram Channel है, यहाँ पे मैंने नौ बजकर पच्चीस मिनट पर LIVE MARKET में नौ बजकर पच्चीस मिनट पर आपको बता दिया था कि ये पर्टिकुलर लेवल को अगर मार्केट ब्रेक करता है तो लॉन्ग अनवाइंडिंग का फॉल आ सकता है। अभी इस बात को आप सीख लीजिए, समझ लीजिए और इसको LIVE MARKET में इंप्लीमेंट करना चालू कर दीजिए, तो आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन पाओगे और एक एनालिस्ट की तरह आप भी सिग्नल जनरेट कर पाओगे, उसको एग्जीक्यूट कर पाओगे। तो यहाँ पे देखिए नौ बजकर पच्चीस मिनट पर यहाँ पे मैंने मेरे फ्री वाले Telegram Channel में अपडेट किया था और अभी आपके सामने जो ऑप्शन चेन लगाया हुआ है ये मैंने नौ बजकर तेईस मिनट का लगाया हुआ है। तो अभी इसको मैं थोड़ा एक्सप्लेन करके आपको बताता हूँ, जिससे आपका नॉलेज बढ़ जाएगा, आपका अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाएगा। अब ये लॉन्ग अनवाइंडिंग क्या होता है इसको पहले समझ लीजिए। जब भी हम लोग stock market में काम करते हैं, पर्टिकुलरली ट्रेडिंग करो या इन्वेस्टिंग करो, तो आप दो पोजीशन ले सकते हैं। एक तो आप बाय का पोजीशन ले सकते हैं या फिर आप एक सेल का पोजीशन ले सकते हैं। अगर आपका व्यू बुलिश है, मतलब आपको ऐसे लगता है कि मार्केट ऊपर जाने वाला है, तो आप बाय का पोजीशन लेते हैं। अगर आपको लगता है कि मार्केट नीचे जाने वाला है, आपका व्यू बेरिश है, तो आप सेल का पोजीशन ले लेते हैं। तो यहाँ पे इसको कैसे समझना है, बाय करना मतलब यानी लॉन्ग करना और सेल करना मतलब यानी शॉर्ट करना। तो इसको कैसे समझना है इसको थोड़ा आप क्लियर कर लीजिए। जब भी मार्केट ऊपर जा रहा है और ऊपर जाते समय ओपन इंटरेस्ट का जो फिगर है, ओपन इंटरेस्ट का जो वैल्यू है वो अगर बढ़ रहा है तो इसका मतलब होता है कि मार्केट में लॉन्ग पोजीशन बिल्टअप हो रहा है। तो लॉन्ग पोजीशन कैसे बिल्टअप हो रहा है इसको अभी आपको समझ में आ गया। फिर उसके बाद मान लो कि मार्केट जो है वो मार्केट नीचे जा रहा है और नीचे जाते समय ओपन इंटरेस्ट जो है वो ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज हो रहा है। इसका मतलब ये होता है कि मार्केट में शॉर्ट बिल्टअप हो रहा है, शॉर्ट पोजीशन लोग बना रहे हैं। तो ये लॉन्ग बिल्टअप और शॉर्ट बिल्टअप अगर आपको समझ में आ गया तो इसका अपोजिट होता है लॉन्ग अनवाइंडिंग। मतलब लॉन्ग अनवाइंडिंग का मतलब क्या है कि मान लो कि मार्केट नीचे आ रहा है और नीचे आते समय ओपन इंटरेस्ट का वैल्यू कम हो रहा है, तो इसको हम लोग कहते हैं कि मार्केट में से लॉन्ग अनवाइंडिंग हो रहा है। तो ये लॉन्ग अनवाइंडिंग कब होगा ये अगर आपको समझ में आ गया तो आप उसको कैच कर पाओगे। उसी तरीके से मान लो कि मार्केट ऊपर जा रहा है और ऊपर जाते समय ओपन इंटरेस्ट का वैल्यू कम हो रहा है, तो इसका मतलब ये है कि मार्केट में ये शॉर्ट कवरिंग का रैली आ चुका है। तो ये सभी मूव्स को आप कैच कर सकते हो।
ये सभी मूव आप चालू होने से पहले ही पकड़ सकते हो। यहाँ पे मैंने नौ बजकर पच्चीस मिनट पर आपको बताया था, नौ बजकर तेईस मिनट का आपके सामने मैंने ऑप्शन चेन लगाया हुआ है। और अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे आपको क्लियर कट दिखाई देगा। यहाँ पे देखो मैंने ये जो अपना फ्री वाला Telegram Channel है, यहाँ पे आपको फिगर भी बताया था कि इसको अगर मार्केट ब्रेक करता है नौ सौ इकतीस हजार नौ सौ उनतीस को, तो उसके बाद बड़ा लॉन्ग अनवाइंडिंग का फॉल आ सकता है। तो यहाँ पे अगर दिन भर का आप प्राइस का मूवमेंट देखोगे तो आपको समझ में आएगा, जैसे ही मार्केट ने वो वैल्यू को ब्रेक कर दिया, मार्केट ने completely one sided down side का फॉल दिखाया। तो इसको अभी ऑप्शन चेन के हिसाब से आपको समझना है कि किस तरीके से इसको एनालाइज किया जा सकता है। तो ऑप्शन चेन में आपको क्या देखना पड़ता है, ऑप्शन चेन में सिंपली आपको कॉल की साइड के ऊपर रेजिस्टेंस देखो और पुट की साइड के ऊपर सपोर्ट देखो। अभी यहाँ पे मैंने नौ बजकर तेईस मिनट पर क्या किया, नौ बजकर तेईस मिनट पर चारों कंपार्टमेंट का मैंने स्टडी किया। चारों कंपार्टमेंट में मुझे क्या दिखाई दिया, ये बत्तीस हजार का जो लेवल है एक इंपॉर्टेंट क्रूशियल लेवल बन चुका था। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ऊपरी स्तरों पर जो है, ऊपरी स्तरों पर हेवी कॉल राइटिंग हो चुका था, मतलब ऊपरी स्तरों पर जो है वो रेजिस्टेंस स्ट्रॉन्ग बन चुका था। ये पहला कंफर्मेशन मुझे यहाँ पे मिल चुका था। फिर मैंने देखा कि निचली स्तरों पर किस तरीके का पोजीशन बन रहा है, तो निचली स्तरों पर अगर आप देखोगे तो निचली स्तरों पर आपको दिखाई देगा सपोर्ट का जो पोजीशन था वो सपोर्ट का पोजीशन वीक बन रहा था। इसमें मैं कौन-कौन से पॉइंट देखता हूँ, सबसे पहले मैं change in the open interest को देखता हूँ और कम्युनिटी ओपन इंटरेस्ट को देखता हूँ। वो दोनों साइड की तरफ आपको देखना पड़ता है, तभी जाके आपका अंडरस्टैंडिंग ज्यादा क्लियर हो जाता है। जब आपको इतना क्लियर कट मार्केट में दिखाई दे रहा है कि ऊपरी साइड की तरफ रेजिस्टेंस बहुत स्ट्रांग होते जा रहा है और नीचे की साइड की तरफ सपोर्ट वीक होते जा रहा है, तो इसका मतलब ये होता है कि अगर एक पर्टिकुलर सपोर्ट रेजिस्टेंस को मार्केट ब्रेक करेगा तो बड़ा फॉल आने की पॉसिबिलिटी है। और उसी हिसाब से मार्केट ने बिहेव किया जिस हिसाब से हम लोगों ने LIVE MARKET में नौ बजकर पच्चीस मिनट पर प्रेडिक्ट किया था। तो अगर ये चारों कंपार्टमेंट का स्टडी इन डिटेल कैसे करना है ये अगर आपको समझना है तो वो मेरे फ्री वाले कोर्स में मैं आपको समझा देता हूँ। ये फ्री वाले कोर्स को कैसे ज्वाइन करना है इसका सब डिटेल मैंने मेरे Telegram Channel में दिया हुआ है और Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अभी इसको एनालाइज करने के बाद आपको क्या करना पड़ता है, प्राइस एक्शन के हिसाब से भी देखना पड़ता है कि मार्केट में किस तरीके का पोजीशन यहाँ पे बन रहा है। जब भी मार्केट नीचे आता है दोस्तों तो आपको क्या देखना पड़ता है कि यहाँ पे सिर्फ लॉन्ग अनवाइंडिंग का रैली फॉल आ चुका है या फिर यहाँ पे फ्रेश शॉर्ट बिल्टअप हो चुका है। जब ये दोनों बातें आपको क्लियर हो जाएगी तब जाके आप पता कर पाओगे कि मार्केट में आने वाले समय में क्या हो सकता है।
अभी एक पर्टिकुलर लेवल पर आकर मार्केट यहाँ पे रुका हुआ है, तो यहाँ पे जब भी मार्केट रुकता है तो आपको पहले देखना पड़ता है कि ये ऊपर वाले प्राइजेस जो है, ये ऊपर वाले प्राइजेस में किस तरीके का पोजीशन बना है, सिर्फ लॉन्ग अनवाइंडिंग अनवाइंडिंग का फॉल हुआ है या उसमें बिग प्लेयर्स ने शॉर्ट का पोजीशन भी इनिशिएट किया हुआ है। ये आपको कहाँ पे समझ में आएगा, ये आपको समझ में आएगा एफ I I के डेटा में। जब आप एफ I I का डेटा देखते हो तो आपका अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाता है। फिर नेक्स्ट डे जब आप मंडे के लिए ट्रेड करने जाओगे तो मंडे के लिए ट्रेड करते समय आपको क्या देखना है, सबसे पहले देखना है कि प्राइस एक्शन के हिसाब से कौन से इंपॉर्टेंट लेवल बन चुके हैं। फिर उसके बाद आपको देखना है कि ऑप्शन चेन के हिसाब से कहाँ पे किस तरीके का पोजीशन बिल्टअप हो चुका है। फिर आपको क्या करना है, आपको देखना है कि ग्लोबल मार्केट जो है वो ग्लोबल मार्केट में किस तरीके का सिनेरियो बना हुआ है। जब ये तीनों का आप कॉम्बिनेशन करोगे तो सबसे सटीक आपका निशाना बैठेगा, आपका एक्यूरेसी बहुत बढ़ जाएगा। अगर आप यहाँ पे देखते हो तो यहाँ पे आपको क्लियर कट दिखाई देगा कि यहाँ पे मैंने जितने भी प्रिडिक्शन दिए थे वहाँ पे ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट का सक्सेस रेट लास्ट वीक में हमें मिला हुआ है। All the prediction given in this week are end in the profit hundred percent accuracy. और ये मैं क्या करता हूँ, जो मेरा फ्री वाला कोर्स है वो फ्री वाले कोर्स में लोगों को सिखाता हूँ कि आप कहाँ पे चेक कर सकते हो। और LIVE MARKET में ये आप देख सकते हो, मैंने LIVE MARKET में यहाँ पे लोगों को बताया हुआ है कि मेरे FREE TRAINING के जो नोट्स है उसमें आप फोर कंपार्टमेंट का जो थ्योरी मैंने सिखाया हुआ है उसमें आप ये वाले कंपार्टमेंट में जाके कौन से रेशियो चेक करने हैं वो चेक कीजिए, तो आपको पता चलेगा कि ये फॉल कौन से हिसाब से आया हुआ है। तो जब भी आप मार्केट का एनालिसिस करते हो तो आपको समझ में आना चाहिए कि कौन से लेवल से मार्केट गिरेगा तो और मार्केट नीचे जाएगा। अभी यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि banknifty में किस तरीके का सिनेरियो यहाँ पे बन रहा है। तो banknifty का एनालिसिस करने के लिए मैं आपको थोड़ा हायर टाइम फ्रेम के ऊपर लेकर जाता हूँ। जब आप हायर टाइम फ्रेम के ऊपर जाओगे तो आपको लेवल जो मिलेंगे वो लेवल को कैसे कैलकुलेट करना है इसको पहले समझ लीजिए। सिर्फ लेवल देने से काम नहीं बनेगा, अगर आपको सच में सीखना है, समझना है तो ये लेवल कौन से बेसिस के ऊपर प्राइस एक्शन के हिसाब से आते हैं इसको पहले समझना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर आप मार्केट में देखोगे तो यहाँ पे मार्केट ने एक गैप अप ओपनिंग दिया था। गैप अप ओपनिंग के बाद एक बात याद में रखो, जब भी आप गैप को स्टडी करते हो तो गैप में दो टाइप के गैप रहते हैं, एक अपसाइड का गैप रहता है और एक डाउन साइड का गैप रहता है। तो यहाँ पे ये जो है ये अपसाइड का गैप अप ओपनिंग दिया हुआ है और अपसाइड का जो गैप अप होता है वो एज ए सपोर्ट करके एक्ट होता है और जो डाउन साइड का गैप अप होता है वो एज ए रेजिस्टेंस करके एक्ट होता है। अगर इस गैप को कैसे स्टडी करना है इसके ऊपर आपको एक सेपरेट वीडियो चाहिए तो मैं सेपरेट वीडियो आपको बना के दे सकता हूँ। मेरी एक ही रिक्वेस्ट रहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये वीडियो को लाइक कीजिए। जितना ज़्यादा मुझे लाइक मिलेगा उतना ज़्यादा मुझे वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलेगा और मैं उतना ज़्यादा एजुकेशनल वीडियोस आपके लिए बनाते जाऊंगा।
और उसी के साथ साथ अपना YOUTUBE का ये जो चैनल है nayanpokharkar प्रोफेशनल ट्रेडर, इसको आप सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए, तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो लॉन्च करूंगा इमीडिएट आपको उसके नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। अभी देख लेते हैं कि nifty में और banknifty में कैसा मोमेंटम हो सकता है। तो यहाँ पे जो सपोर्ट का जोन बना हुआ है, ये सपोर्ट के जोन के करीब मार्केट यहाँ पे आ चुका है। तो अभी यहाँ पे आपका कौन सा रणनीति बना के काम करना चाहिए, तो जैसा कि मैंने आपको बताया उस हिसाब से आपको मंडे मॉर्निंग के दिन देखना पड़ेगा किस तरीके का ग्लोबल सेंटीमेंट है, एफआईआई का पोजीशन किस तरीके से है और यहाँ पे मार्केट आके किस तरीके का प्राइस एक्शन दिखाता है। तो ये सपोर्ट लेवल को अगर मार्केट रिस्पेक्ट करता है तो यहाँ से बाउंस बैक होने की पॉसिबिलिटी है। अगर इसको मार्केट डाउन साइड की तरफ ब्रेक करेगा तो ये डाउन साइड का फॉल आने की यहाँ पे पॉसिबिलिटी है। तो यहाँ पे हमारा प्राइस एक्शन के हिसाब से सिनेरियो फिक्स हो गया। फिर उसके बाद हम लोग ऑप्शन चेन का एनालिसिस करेंगे और उसमें देखेंगे कि किस तरीके का पोजीशन यहाँ पे बना हुआ है। ये ऑप्शन चेन का एनालिसिस मैं LIVE MARKET में करके देता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो अपना फ्री वाला Telegram Channel है जहाँ पे 77,000 से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं, उन, उनको मैं LIVE MARKET में यहाँ पे एनालिसिस करके बताता हूँ। इसका लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। फिर उसके बाद अभी देखते हैं कि nifty में किस तरीके का सिनेरियो बना हुआ है। nifty का सिनेरियो समझने से पहले अभी कुछ बातों को आपको समझना पड़ेगा कि अभी बजट का सेशन आने वाला है। देखो दोस्तों, जब भी बजट का सेशन आता है कुछ बातें आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी कि बजट के सेशन से पहले बजट में क्या अनाउंसमेंट आने वाला है एग्जैक्टली वो हम लोगों को पता नहीं रहता, लेकिन उसका रिफ्लेक्शन जो है वो ऑप्शन चेन का अगर हम लोग एनालिसिस करते हैं तो उसमें ओआई के डेटा में प्लस एफआईआई का जो डेटा रहता है उनका कॉम्बिनेशन करके हम लोग पता कर सकते हैं कि मार्केट में किस तरीके का मोमेंटम होने की पॉसिबिलिटी है। फिलहाल का जो डेटा है वो डेटा ऐसे दिखा रहा है कि मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग हो रहा है। प्रॉफिट बुकिंग का क्या मतलब होता है कि जिन लोगों ने नीचे वाले स्तर पर बाय किया हुआ है वो लोग अभी यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं। बिग फॉल आने की पॉसिबिलिटी है क्या मार्केट में? तो फिलहाल का जो एफआईआई का डेटा है, एफआईआई के डेटा से ऐसा लग नहीं रहा है कि मार्केट में बहुत बड़ा फॉल आ सकता है, लेकिन हाँ, ये प्रॉफिट बुकिंग का जो रैली है वो रैली और भी कंटिन्यू रह सकता है। और जब कब तक मार्केट में कंटिन्यू रहेगा, जब तक ऑप्शन चेन में हमें रिवर्सल के कुछ सिग्नल नहीं दिखाई देते। ऑप्शन चेन के अगर आपको रिवर्सल के सिग्नल देखने हैं तो सबसे पहले आपको देखना पड़ता है पीसीआर। पीसीआर अगर ओवरबॉट या ओवरसोल्ड हो जाता है तभी जाके हम लोगों को रिवर्सल मिल सकता है। अभी पीसीआर ना ही ओवरबॉट जोन में ना ही ओवरसोल्ड जोन में, इन बिटवीन है, मतलब ये रैली जो है ये रैली कंटिन्यू रहने की ज़्यादा पॉसिबिलिटी है।
ये पीसीआर का भी मैं एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। अगर इसके और वीडियो चाहिए तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए, तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपके लिए बना के दूंगा। अभी देख लेते हैं कि nifty में किस तरीके का मोमेंटम यहाँ पे बन रहा है। nifty में यहाँ पे मैंने ये लेवल को कैसे कैलकुलेट किया, इसके पीछे का आप लॉजिक सीख लीजिए। जब आप इसके पीछे का लॉजिक सीखोगे तभी जाके आप इसको कैलकुलेट कर पाओगे, इसको यूज कर पाओगे। तो सेम यहाँ पे जो गैप अप ओपनिंग मिला हुआ है, ये गैप अप ओपनिंग जो है वो एज अ सपोर्ट करके एक्ट होने की पॉसिबिलिटी है और ये प्रूव हो चुका है। एक बार मार्केट ने यहाँ से सपोर्ट लेके बाउंस बैक दे चुका है। अभी दोबारा जब मार्केट ये लेवल पर आएगा तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे किस तरीके का प्राइस एक्शन होता है इसको समझना पड़ेगा। अगर यहाँ पे इस तरीके का प्राइस एक्शन मार्केट बनाता है तो यहाँ से ये, ये हाई ब्रेक करने पर आप बाय कर सकते हो, वहां से मार्केट ऊपर जा सकता है। अगर मार्केट ये लेवल को ब्रेक नहीं कर, सपोर्ट नहीं करता है और इसको with the increase in volume break करता है तो दोबारा मार्केट नीचे आने की पॉसिबिलिटी है। दोबारा अगर मार्केट नीचे आना चालू हो गया तो पहला सपोर्ट लेवल ये आपके लिए बनेगा और ये आपके लिए दूसरा सपोर्ट लेवल बनेगा। तो इस तरीके का रणनीति बना के आपको काम करना पड़ेगा, तब जाके आप एक सटीक एनालिसिस कर पाओगे और उसको समझ के इम्प्लीमेंट करके आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन पाओगे। अभी इसमें कुछ साइकोलॉजिकल फैक्टर भी आपको ध्यान में रखने पड़ेंगे। पहला साइकोलॉजिकल फैक्टर ये है कि जो लॉन्ग बुल रन हम लोगों ने पिछले कुछ दिनों में देखा हुआ है, वो एक बड़े इवेंट के पहले, एक बड़े ट्रिगर से पहले यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आना लाजमी है। दूसरा बात आपको ये देखना पड़ेगा कि इवेंट होने से पहले, अभी एक तारीख को मान लो कि एक फरवरी को अपना बजट आने वाला है, उससे पहले अभी ये जो एक्सपायरी हमें मिल रहा है ये लास्ट एक्सपायरी या इस मंथ का, इस वीक का है, तो ये एक्सपायरी में किस तरीके का रोल ओवर होता है, ये रोल ओवर को भी हम लोगों को देखना पड़ेगा। बहुत सारे लोग क्या होते हैं, डेटा पॉइंट्स को मिस करते हैं। रोल ओवर के हिसाब से हमें आइडिया आ सकता है कि कितना लॉन्ग पोजीशन रोल ओवर हुआ है और कितना शॉर्ट पोजीशन रोल ओवर हुआ है। तो बजट से पहले और एक मैं वीडियो बना के आपको दे दूंगा कि मुझे किस तरीके का यहाँ पे एनालिसिस लग रहा है। तो आशा है कि ये वीडियो में आपको बहुत नॉलेज मिला रहेगा। ये वीडियो को लाइक कीजिए, लाइक करने के बाद अपना ये जो चैनल है ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। आशा है कि ये वीडियो आपको हेल्प करेगा एक प्रोफेशनल ट्रेडर बनने के लिए। Thank you very much.